तो आज मैं आपके सामने एक नया टॉपिक लिखे आई हूँ फिगर काउंटिंग का पार्ट है काउंटिंग अफ ट्राइंगल्स कोई भी फिगर में कैसी फिगर दिरखिए उसमें हम लोग त्रिभुच कैसे काउंट करेंगे आज हम यह सीखने वाले हैं तो अगर आप नए आज पहली बार हमारी वीडियो को देख रहे हैं पहली बार हमसे जुड़े हैं सब्सक्राइब कीजिए प्रियल मैम रीजिनिंग को शेयर कीजिए और फटाफट से लाइक का बटन जरू दबा दीजेगा ओके तो शिरुवात करते हैं आज के अपने इस क्रॉपिक को बिल किसी बिट फिगर का को इभी फिगरों आपके सामने उन सभी फिगर्स का आप ट्राइंगल कर सकते हैं अपके सामने कुछaces लेखेंद किसकर घुगर्स करूंगा इसFlow करेंगLe adulis को至 अपनी फिग दीजेंगल है। दूसरे फिकर आए आपके सामने यह इसमें कितने इसे भी साफ साफ गिन सकते हो एक पार को एक यह रहा दो यह रहा और यह पूरा बनेगा तीसरा तीन ट्राइंगल्स हो गया अब फिगर थोड़ी सी बढ़ी और कर दी हमने यह टाइप बन चल रहा है आपका टाइप बन का क्योड़ी सामने अगर और बरी कर दी अब दिक्कत होगज सबसक्राइब काौंत SPEAKER कर सकने हैं कांठ कर सकते हैं उसमें पर इसमें थाइम भरबा होगा हमारे पास time की दो shortage बहुत जबहा है एक्जाम में तो क्या करेंगे ONE है 2023 सबसे बड़ा है 3 तीन से यक बड़ा लो 3 से वेल्ई लेंगे उसे बड़ी वैल्यूसे इसे बड़ी बैल्यू से ऐखेंक फॉर्थी चबड़ी तुवेल करें बारा गाधा शै सब्सक्राइब के आपका सवाल आपका यह चो तो चाहर जब आपकी लाइन ऐ उपर नीचे तक तरफ एक हैड़ी इतनी weddings कितनी है Hamilton àर अंकि कितनी हो गहीं हैंATHAN MATT इसमें do no clutter 3 Wool जाएंगुत में से तो इसमें до 4 राइंग एंडिशान आइंग अंधर ट्रैंग slash CP4 जाएंगे सब्सक्राइब यह मैं सिखा रही हूं यह किसी ट्राइंगल का पार्ट होगा इतनी अरसान फिगर एक्जाम में नहीं है कि मुझे ही पता है पर यह किसी का पार्ट होगा आपको यह चीज आज जो कि तभी आप बड़ी फिगर को छोटे बाट टुकड़ों में तोड़के आप उसका जबाब निकाल सकते हैं अभी मैं सिखा आठ दू देखना नहीं फिगर बन गई फिगर में चेंज हो गया देखो वही होगा आपके से एक्जाम में भी फिगर वही रहेगी हलका फुलका तोर मडोर को दिखाया जाएगा अभी फिगर कैसे निकालोगी अभी आपने निकाल तीन है पर तीन जब था जब यह लाइन कितना हो जाएगा छे आपका अज़एगा माल झाल लो इसमें दो लाइने खीचदी मैने दो लाइने खीच दी अब क्या किया इस ये इस बड़े से ट्रीयंगल को तीन हबाड दिया पहला हिसा दूसरा हिसा तीसरा हिसा तीन स्रवАड दिया तो इस 6 को भी 3 से जा पर दिख उससे एक बड़ी लेंगे, multiply करेंगे आदा कर देंगे पर बीच से एक लाइन डिवाइड होगे उसमें क्या करेंगे हम लोग इतनी लाइन से डिवाइड होगे जितनी टुकड़ों में डिवाइड होगे उतरे से काउंट करते हैं जब भी इस लाइन की चीह होंगे तो हमेशे जाद रखेगा काउंटिं करो 1 2 3 4 5 सबसे बड़ी वैल्यू क्या है पांच है पांच कर डबल कर दीजिए कितना होगे दस नंबर आफ ट्रेंगल्स में 10 ही हो जाएंगे इस पर रेक्ते हैं सेम ऐसी 1 2 3 4 5 6 7 8 कितना है बड़ी वैल्यू 8 है 8 कर डबल कर देंगे कितना हो जाएंगा 16 16 ही नंबर आफ ट्रेंगल्स हो जाएंगे सबज में यह था पार्ट 1 यह था आपका पार्ट 2 दो टैप सवाल कर लिए सवाल ऐसे भी हैं कि आपके एक्जाम में आप देखे होंगे अगर आ इसमें जब बहुत सिंपल जी फिगर आम देख पाऊगे 1 2 3 4 और एक 5 कितना हो गया 5 5 हो गया बिल्कुल सही पर इसमें दिक्कत होगी आपको इसमें थोड़ी दिक्कत होगी और अगर एक और ट्रेंगल अंदर बन गया तो दिक्कत बड़ी हो जाएगी तो ध्यान जब भी ट्रेंगल के अंदर ट्रेंगल इस सेप के फिगर आती है तो फॉर्मूला होता है आपका 4N प्लस का 1 यह आपका फॉर्मूला है एन का मतलब क्या हो गया number of small triangles कितने हो गए small triangles होता है इसका मतलब अब देखो इस बढ़ने के ट्रेंगल केंदर कितने चोटे हैं एक ह चोटा है तो 4N प्लस का 1 प्लस का 1 फाइव हो गया इसका अंसर इसमें कितना हो जाएगा number of triangles 2 है चोटे वाले 4N प्लस 1 प्लस का 1 कितना हो गया 9 आपका सही आंसर जाएगा छोटे मतलब एक यह रा और एक यह रा दो चोटे ट्रेंगल से इस बड़े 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 ट्रेंगल केंदे तो कितना हो जाएगा आपका 9 इसका आपस हो जाएगा I think यह था आपका overview ट्रेंगल का यही तीन टाइप के आपके वाट टाइप होते हैं अब इनी को मिला मिला के एक्जाम में नए नए कोशन बनाएगा इनी क मिलाएगा कभी इसको मिला देगा इनी को मिलाएगा और नए ने फिंगर बनाएगा कुछ फिंगर डेखटे हैं में किस आप के बड़े जो बच्ची पहली बार इस ट्रेंगल को पड़ रहे हैं इस वीडियो को देख रहे हैं यह पहली बार पढ़ना ही चालो किया है आप- लोग के लिए बहुत ज़रूरी है जो चीज मैं समझा रहे हैं इसको कप में नोट डाउन कर लीजेगा ओके आगे चलते हैं कुछ सवाल देखते हैं इसके अंदर बतारेंगे इस सवालों का मतलब क्या है ठीक है क्वेशन देखते हैं कि किस तरह से एक्जामने आपको एक्जामस में घुमाता है यही फिगर्स होंगी बस हलका सा इसको घुमा देगा एक सवासी पे कभी कैसे घुमाएगा और नई नई फिगर्स बनाएगा आपके सामने और आपको लगेगा कि मैडम न तो पढ़ाया ही नहीं था कैसे आ गया तो इसलिए मैं आपको एक कन्फूजन दूर करने के लिए आपके लिए एक फिगर्स लिख आते हूं ठीक है अब देखेगा एक फिगर्स को में पहले दिग्रम नाई भी आपको फिगर्स बनाने का स्खाओंगे किस ताइप से बनने यह एक फिगर्स एक फिगर्स सबी लोग दूसरी फिगर त्रीसी फिगर आपके सामने ये रही नेक्स्ट फिगर ये रही आपके सामने बताएगा इसका जवाब क्या हो जाएगा फटा-फट से चौथी फिगर आपके सामने ये रही नेक्स्ट फिगर ये रही आपके सामने एक सेकिंड बस को कंप्लीट कर दें फिर हम कोश्चन की तरफ भी बढ़ने वाले यह लीजे अगली फिगर आपके सामने यह रही अब आपके सामने मैं भी चार फिगर्स बनाई दो तिन फिगर्स और बाकी वह भी सिखाऊंगी मैं आपको पहले इफ चार फिगर्स देखिए सब में ट्राइंगल्स काउंट करना है आपको और देखो सारी फिगर्स आपकी कुछ टेरी में इसी हैं इग्जेक्ली वह फिगर्स नहीं हैं जो अभी हमने पड़ी वैसी फिगर्स नहीं है कुछ न कुछ चेंज किया गया है पर बनेगा आंसम का वैसे सब में पढ़ा कितने बन गए 5 triangles किसे को रिकत कितने है 1 2 3 4 अब बड़ा गड़ा triangles कितना हो गया 5 इसको देखते हैं अब देखो इतने को देखो उसको इधा कर दो तो आप देखोगे 1 2 3 4 बड़ी वेल्यू किया 4 4 से एक बड़ा कितना होता है चार से एक बड़ा होता है 5 5 4 जा 20 20 का आदा 10 बतला है यहां आपके 10 बन रहे हैं यहां कितने बनेंगे 1 2 3 3 से एक बड़ा 4 4 रिया 12 12 का आदा 6 इधर वाले में 10 इधर वाले में 6 तो 10 प्लस 6 कितना हो गया 16 आपका सही आंसर है समझ में आ यहां सेम फिगर है वो सेम फिगर समझ में आ रहा है एक एरी एक एरी इसको ऐसा करेंगे तो वही सीखेंगे जो आमने टाइप 1 में सीखा 1 2 3 4 4 से एक बड़ा 5 5 4 20 20 का आदा 10 सेम ऐसे इसके लिए 3 है 3 का एक बड़ा 4 4 3 12 12 का आदा 6 तो 10 प्लस 6 आपका 16 हो गया बिलकुल सही आंसर है अगला सवाल देखिए आपका यह रहा question number 3 इसमें हम क्या करेंगे इनको बाट लेंगे अलगलग हिस्सों में एक हिसाब का यह एक हिसाब का यह रहा एक हिसाब का यह रहा और एक हिसाब का यह रहा ऐसे इनको चार हिस्सों में बाट लेंगे और फिर इसका जवाब निकालेंगे जवाब वैसे ही निकलेगा जैसे अभी हमने सीखा अब देखो अगर सब को भूल जाओ इतना सोचो इतना क्या है 1 2 3 3 का एक बड़ा चार चार दूर्थी का 12 बारा का आदा 6 यहां पर 6 बने यहां भी 6 ही बनेंगे सेम वैसा है यहां भी 6 ही बनेंगे 6, 12, 18 अठार तो यह बन गए 19 वाला यह हो गया बीच का और 20 वाला यह हो गया कितने हो गया आपके 20 नंबर आफ ट्रेंगल्स बन जाएंगे कि फ्वίνटी नंच रदा हुआख कुछ भी अलग हमने किया नहीं किया जीएम वही चीज को अपनाया जो आपने सीख आए केवल अलग अलग तरीके से इसमें देखते है हम देखो एक दो यह वह कितना हो गया 3 तो यहां बन गए तीन यहां बन जाएंगे तीन यहां बन जाएंगे तीन यहां बन जाएंगे ठीक है बीच में लेखते हैं एक दो तीन चार पांच छह छह है छह का डबल कितना हो का सिखायत है मैंने इतने होते हैं उसका डबल करेते छह दूनी बारा हो गया बारा बीच में, तो four, four three or twelve with corner में बारा बीच में 24 चीज़े हो गए, अब बात करते अलग बात, अब एक बात ध्यान दीजेगा इसमें, एक नई बात जो आपको ध्यान देनी है इस टाइफ के सवालों में, क्या, जब भी आपके सामने दो figure जुड़ें, जैसे ये दो figure इसके न देखो, इन दौनों के जुड़ने से एक नई figure बनगी, एक हीरा triangle, एक, एक हीरा, दो, सेम ऐसे दो यहाँ बन जाएंगे, एक हीरा और एक हीरा, कितने हो गए, चार्ड ट्रेंगल, तो 28 आपका सही आंसर हो जाएगा, इस सवाली figure का, समझ में आया, 28 आपका एपसल समाल हमेशा basic का होता है, इसलिए हमेशा focus ही रखो कि basic strong हो, अगर basic strong होगा तो आप ऐसे हजारों सवाल निकाल सकते हो, कैसे भी कोई figure देते, अब देखो, इसमें हलका change कर निकला देगा, अगर मान लो figure यही लेती हुँ में, figure यही लेती हुँ में, मान लो, यह figure यह सो complicated और क हो जाएंगे, यहाँ 6 थे, अब 18 हो जाएंगे, यहाँ 6 थे, यह 12 हो जाएंगे, बीच में अभी भी एक रहेगा, ऊपर एक रहेगा, तो 12, 18, 12 और 2, कितना हो जाएगा, 10 और 14, 1, 2, 3, 4, अब इसका अंदर 44 हो जाएगा, कुछ चेंज ही नहीं होगा, अगर basic का strong है तो हमे हमेशा ध्यान दिखेगा, basic पे जितना focus करोगे, उतना आपके लिए फायदे मंद रहेगा, उतना आप, आप यह मस सुचा करो कि आपने कितने question लगाए, quantity पे ध्यान दोगे, कभी कुछ नहीं कर पाऊगे, quality पे ध्यान दो हमेशा, quality पे ध्यान दोगे, अगर एक सवल आपन जब भी इसका answer यह answer हो जाएगा, कितना है एक दो तीन चार, 12 होता है, 12 होता है, तो अगर रट लिया तो के वल आपको एक ही figure यह जाद रहेगी, कि यार इसका answer 12 होता है, इसका answer 12 होता है, आपको ऐसे हाथ निक रट्ट्र होता नहीं बन रहा, आपको रट्रना भी है पर सम अगला सवाल आपके सामने एक फिगर यही जरा बताईए इसमें नंबर आफ ट्रैंगल कितने हो जाएगा फटावट से काउंट कीजिए नंबर आफ ट्रैंगल सी वताने इसके अंदर भी अब देखो साफ साफ मुझे देख रहा है देखो मेरी नंदर से आपको बहुत कुछ देखेगा इधर तीन है फिक्स यह बार अठ लीजेगा जब भी फिगर ऐसी बनेगी हमेशा तीन ट्रैंगल सी बनेंगे हमेशा याद कर लो तीन ही से बनेंगे तीन ही से बनेंगे इतने हो गए तीन इसमें तीन इसमें नौ तो यही हो गए और तीन ही इसमें बन जाएंग प्लस का 3 कितना हो गया 12 हो गया 12 ही आपका सही आंसर है तो कितना हो गया 12 आपका सही आंसर हो गया 12 एपसलूटली करेक्ट आंसर है तो आई होप आपको समझ में आ होगा कि किसी फिगर को काउंट करने के लिए हैं बेसिक पता होना चाहिए था और आपकी यही चार फिगर है जिनको घुमा-घुमा के एकजामना के सवाल पूछता है यह था आपका पूरा फिगर काउंटिंग के पहला टाइप ट्रैंगल को क करते हैं अगले दिन हम लोग एक नए टॉपिक के साथ आएंगे तो अगर आपको पसंद आया हो यह वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो सब्सक्राइब कीजिएगा अपने इस चैनल को और आप सबी दोस्तों को भी शेयर कीजिएगा कि किस साइब से हम बहुत असानी से अगर हम बेसिक पर ध्यान देंगे कैसे हम किसी भी फिगर का नंबर और ट्रेंगल काउंट कर सकते हैं तो टेक कियर बबाए बिलते हैं कल वापस एक नई वीडियो के साथ एक नई चीज के साथ टेक कियर बबाए सब्सक्राइब शेयर लाइक करना मझ भूलेगा बबाए